हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस video में मैं बात करूंगा टाइप्स ऑफ condoms के बारे में, क्योंकि condom का इस्तेमाल अनचाहे गर्भ से बचने के लिए या फिर सेफ्टी पर्पस के लिए लोग करते ही हैं, लेकिन इसमें भी Latex और Non latex condom मिलती है, तो हम जानेंगे कि इन दोनों में क्या फर्क होता है। वैसे Latex और Non latex condoms में उसके बनाने में यूज की जाने वाली मटेरियल्स का फर्क होता है, लेकिन मटेरियल्स के फर्क से उनमें बेनिफिट्स में भी काफी अंतर होते हैं। तो चलिए Latex और Non latex condoms के बारे में डिटेल्स में जान लेते हैं। दोस्तों, Latex और Non latex condoms के बारे में जानने से पहले मैं आपको बता दूं कि मार्केट में ओवर द काउंटर जो भी condoms अवेलेबल होती है उनमें से 95% Latex condom होती है और ये Latex नाम की एक मटेरियल से बना होता है जो एक काइंड का प्लास्टिक होता है। इसके अलावा इसको बनाने के लिए पॉलीयूरिथेन और पॉलीआइसोप्रीन नाम के केमिकल्स भी मिलाए जाते हैं। वहीं अगर Non latex condom की बात करें तो ये Latex फ्री होता है, यानी कि इसको बनाने के लिए Latex का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। लेकिन इन दोनों ही condoms के टाइप्स को बनाने में डिफरेंस की वजह से इसके बेनिफिट्स में भी डिफरेंस होती है। Latex और Non latex condom में अंतर की बात करें तो Latex condom की अपनी एक स्मेल होती है और कई लोगों को Latex condom की स्मेल से एलर्जी होती है। वहीं non latex condom smell free होता है। इसके अलावा Non latex condom ज्यादा हीट कंडक्ट करती है, जिसकी वजह से ये बॉडी टेम्परेचर से जल्दी एडजस्ट कर जाती है। इसके अलावा जिन लोगों का स्किन ज्यादा सेंसिटिव होता है उनमें Latex condom की वजह से एलर्जी देखने को मिल सकती है और ये स्किन एलर्जी मेल्स तथा फीमेल्स दोनों में ही देखने को मिलते हैं, जैसे कि जेनाइटल पार्ट्स में सफेदी जमा होना, वहां पे इचिंग्स और बर्निंग सेंसेशन होना। इसके अलावा स्किन रैशेज होने जैसी शिकायत Latex condom की वजह से देखने को मिल सकती है। वहीं Non latex condom का यूज करने से ये सभी हेल्थ रिस्क के चांसेस कम होते हैं। हालांकि Non latex condom ड्यूरेबिलिटी के मामले में पहले कम होती थी, उसकी लीकेज की समस्या भी आती थी, लेकिन आज के समय में Non latex condom को तैयार करने के लिए ऐसी मटेरियल्स का भी यूज किया जाता है जिसकी वजह से उसकी ड्यूरेबिलिटी अब अच्छी हो गई है। तो इस आधार पे जिन लोगों को Latex condom से एलर्जी होती है उनमें इचिंग से या बर्निंग सेंसेशन या फिर सफेदी जमा होने जैसी शिकायत देखने को मिलती है, वो Non latex condom का यूज कर सकते हैं। हालांकि non latex condom easily market में अवेलेबल नहीं होती है और ये थोड़ी एक्सपेंसिव भी होती है। Non latex condom को परचेज करने के लिए मैं video के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दे रहा हूं, वहां से भी आप Non latex condom चेक कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं। इसके अलावा आपकी कोई और हेल्थ इशू है या इस टॉपिक पे आपके मन में अब भी कोई सवाल है तो आप हमें video के नीचे कमेंट करके या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेजेज करके अपने सुझाव भेज सकते हैं। ये video अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर करें और ऐसे ही हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन पे भी प्रेस कर लें।